इन लोगों का मस्ती करने का मूड बहुत होता है, जब भी आओ तो ऐसे सर पर ये बैठ जाएँगे।
तो हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Akshat Exotic Birds में। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि रात में मैं यहाँ पर लाइट बंद करने के लिए आया था और उन्होंने यहाँ मस्ती स्टार्ट कर दी, तो मुझे लगा कि ये मोमेंट आपके साथ में शेयर करना चाहिए। और वीडियो शूट करने का कोई ऐसा आ, मेरा पहले से प्लान नहीं था और मैं अचानक आया और जब भी मैं अंदर आता हूँ तो बस ये इसी तरीके से सर पर आकर के बैठेंगे, हाथ में आकर के बैठेंगे और इनकी मस्ती जो है वो शुरू हो जाती है। तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि बर्ड्स जो हैं वो आपके बर्ड्स इतने फ्रेंडली क्यों हैं? तो रीज़न ये है कि पहली चीज़ तो ये काफ़ी पुराने बर्ड्स हैं, मतलब वो चार साल पाँच साल पुराने बर्ड्स भी इसमें मिल जाएंगे। और ये मेरी बजरीगर की कॉलोनी है और इस समय ब्रीडिंग सीज़न जो है वो चल रहा है और लगभग सभी मटकियों में और आ, कुछ में तो चिक्स भी आ गए हैं और लगभग सभी मटकियों में एग जो है वो ले कर दिए हैं। तो आ, बात ये आती है कि हम अपने बर्ड्स को कैसे फ्रेंडली बना सकते हैं। तो कुछ चीज़ों का अगर हम ध्यान रखें तो बर्ड्स जो हैं वो हमसे डरना जो है वो छोड़ देते हैं। मैक्सिमम ये देखा जाता है कि जब कभी भी आप बर्ड्स के केज के पास में जाते हैं तो वो उड़ के दूसरी जाली में जा कर के डर के कारण चिपक के बैठ जाता है या वो डिस्टर्ब होता है। लेकिन मेरे ही बजरीगर की कॉलोनी में ये प्रॉब्लम नहीं है। आप सामने देख रहे होंगे दस दस पंद्रह पंद्रह बर्ड्स आकर ऊपर बैठ रहे हैं। और जब मैं कभी दो दिन चार दिन अगर घर में नहीं होता हूँ और फिर कभी दो चार दिन के बाद में अगर मैं सेटअप में आता हूँ तब तो ये सारे बर्ड्स आकर के ऊपर बैठ जाते हैं। और अभी मैं शूट नहीं कर पा रहा हूँ, पीछे जो है मेरे शर्ट्स में और नीचे मेरे पैर में भी आठ दस बर्ड जो हैं वो बैठे हुए हैं, तो ये आके शरीर से आके चिपक जाते हैं। तो आ, कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए बर्ड्स में। जब कभी भी आप बर्ड्स अपने पास रखते हैं, आप चाहते हैं कि हम उन्हें कैसे टैम करें, तो हैंड टैम करने का तो एक तरीका ये होता है कि जब बर्ड्स बच्चा हो, बेबी हो, तो उसी समय से उसको हैंड फीड पर उठा लिया जाए। लेकिन ये तरीके को मैं उतना अच्छा नहीं मानता और मैं बहुत ज़्यादा हैंड टैम करने के पक्ष में नहीं होता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा चाहता हूँ कि बर्ड्स जो हैं जब उनके बेबी आएँ तो उनके पेरेंट्स ही उनको फीड कराएं और उनके पेरेंट्स ही उनको पाल करके बड़ा करें। लेकिन अगर आप इनके साथ में फ्रेंडली होना चाहते हैं तो उसके लिए दो तीन बातें बहुत ही ज़रूरी होती हैं। पहली चीज़ तो ये कि जब कभी भी आप इनके साथ में टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं तो कभी कोई ऐसी एक्टिविटी ना करें कि बर्ड्स जो है वो अचानक से डर जाए। रीज़न ये होता है कि आ, कभी हम केज में जाते हैं या कॉलोनी में जाते हैं या सेटअप के अंदर जाते हैं तो आ, जाली में हाथ मार दिया या ज़ोर से आवाज़ कर दी या एकदम से हमने दौड़ लगा दी या जा कर के अंदर, तो इससे क्या होता है कि बर्ड्स जो है वो डर जाता है और फिर ऐसे बर्ड्स कभी फ्रेंडली नहीं हो पाते हैं। तो इनके साथ में एकदम फ्रेंडली रहें, ओवर एक्टिविटी या कुछ ऐसी एक्टिविटी ना करें कि वो बर्ड्स जो है वो डर जाए। दूसरा, इनको ट्रीट देने की एक कोशिश किया करें। कभी कुछ इनकी मनपसंद चीज़ें, जैसे अभी स्वीट कॉर्न का सीज़न चल रहा है तो स्वीट कॉर्न लेकर के जब कभी भी मैं खड़ा होता हूँ तो ये हाथ में बैठ कर के खाते हैं। तो धीरे धीरे बर्ड्स का जो डर है वो ख़त्म होते जाता है। ये जो प्रोसेस है काफ़ी लंबी होती है, ये ऐसा नहीं है कि आप दस दिन पंद्रह दिन या दो महीने एक महीने में आप कर सकते हैं, ये धीरे धीरे होता है। अब ये काफ़ी पुराने बर्ड्स हैं तो काफ़ी लंबे समय से मैं इन्हें ऐसी ट्रीट दे रहा हूँ और इनको के साथ में जब कभी मैं टाइम स्पेंड करता हूँ तो इन बातों का मैं विशेष ध्यान रखता हूँ। तो आप देखिए ये हमेशा आकर के सर पर बैठेंगे, हाथ और काटने की कोशिश करते हैं लेकिन काटते नहीं हैं, मतलब चोंच लगाएंगे लेकिन काटते नहीं, कभी ज़ोर से नहीं काटते हैं। तो बस यही है, सेटअप की लाइट बंद करने के लिए आया था और मुझे लगा कि वीडियो बना लेना चाहिए, तो मैं अपने हाथ से ही वीडियो शूट कर रहा हूँ, बट फिर भी काफ़ी कुछ आपको दिखाई दे रहा होगा। आ, मिलते हैं फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे किसी टॉपिक के साथ में। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन में जाकर ऑल सेलेक्ट करके बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो एवेरी रेनोवेशन को लेकर के होगी और बजरीगर की इनकी ब्रीडिंग प्रोग्रेस जो है उसको लेकर के होगी। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी अच्छे से टॉपिक के साथ में नेक्स्ट वीडियो में।